Hello everyone, welcome to IFS. Good morning to all of you. तो आज मैं आप सबके साथ जुड़ा हूं MP SET जो हमारा होने वाला है, तो MP SET Paper 1 का क्या सिलेबस है इसका पूरा डिटेल्ड एनालिसिस हम करने वाले हैं। ओके, तो जैसे कि आप मेरे पीछे देख पा रहे होंगे, यहाँ पे मैं मध्य प्रदेश पब्लिक सर्विस कमीशन का जो वेबसाइट है, जो होम पेज है, वहां पे मैं विजिट कर रहा किया हुआ हूँ। यहाँ पे देखिए सिलेबस में अगर हम आते हैं, ओके, सिलेबस में अगर आते हैं तो सिलेबस में अगर हम नीचे की तरफ चलते हैं, देखिए यहाँ पे बहुत सारे एग्जाम होते हैं, बहुत सारे एग्जाम होते हैं। तो हमारा एग्जाम कहाँ पे है, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे यस सीरियल नंबर एट में अगर आप देखते हो तो Madhya Pradesh state eligibility test 2002 है, ओके 2022 सॉरी। तो बहुत सारे स्टूडेंट्स को ना अभी भी कंफ्यूजन है कि आ, क्या है सिलेबस, Paper 1 का सिलेबस क्या है, किस तरीके से हमें पढ़ना है। तो आ, कोई भी टेंशन लेने की बात नहीं है। देखिए यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे बहुत सारे सब्जेक्ट्स में एग्जाम होते हैं, Arabic, chemical science, commerce, computer science, criminology, defence, strategic, earth science, economics, electronic science, English में होते हैं, एनवायरमेंटल साइंस में होते हैं, ज्योग्राफी में होते हैं, हिस्ट्री होते हैं, होम साइंस होते हैं, लॉ होता है, life science, Marathi, mathematical science, Hindi, Persian, philosophy, psychology, public administration, Sanskrit traditional, social work, sociology, Urdu, visual arts. अगर हम देखते हैं तो हमारा general paper on teaching and research aptitude, ये जो आपको लिख दिखा हुआ है ना, general paper on teaching and research aptitude, यही वाला हमारा Paper 1 का सिलेबस है। अगर मैं यहाँ पे क्लिक करता हूं तो देखिए यहाँ पे एमपीपीएससी सेट 2022 का सिलेबस यहाँ पे खुल के आ जाएगा। और यहाँ पे लिखा है देखिए Paper 1 कंपलसरी है। Paper 1 कंपलसरी है मतलब इसको मैं थोड़ा जूम कर लेता हूं। Paper 1 कंपलसरी का मतलब क्या है, Paper 1 तो आपको देना ही देना है। ओके, मतलब आप जो भी स्टूडेंट्स हो जिसमें भी प्रिपेयर कर रहे हो, लाइफ साइंस में प्रिपेयर कर रहे हो, क्रिमिनोलॉजी में प्रिपेयर कर रहे हो, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन में प्रिपेयर कर रहे हो, कॉमर्स में प्रिपेयर कर रहे हो, इकोनॉमिक्स में प्रिपेयर कर रहे हो, तभी भी तब भी आपको Paper 1 तो आपके लिए कंपलसरी है ही है। अब देखिए यहाँ पे क्या क्या है, जैसे देखिए यूनिट नंबर वन आपका टीचिंग एप्टीट्यूड हो जाता है, तो सेम सिलेबस है जो UGC NET में हम पढ़ते हैं, Paper 1 का जो सिलेबस है सेम सिलेबस यहाँ पे भी है। यूनिट नंबर वन में टीचिंग एप्टीट्यूड आ जाता है, फिर उसके बाद नीचे जाएंगे unit number two research aptitude आ जाता है, यूनिट नंबर थ्री कंप्रहेंशन आ जाता है, reading comprehension, unit number four communication आ जाता है, unit number five mathematical reasoning and aptitude आ जा रहा है, यूनिट नंबर सिक्स देखिए लॉजिकल रीजनिंग है। नीचे नीचे जाते हैं तो यूनिट नंबर सेवन देखिए data interpretation, unit number eight आ गया आपका ICT, unit number nine PD people development environment, और यूनिट नंबर टेन क्या हो जाता है हायर एजुकेशन सिस्टम। ओके, तो ये है कंप्लीट आपका जो MP SET Paper 1 का सिलेबस। ओके, तो इसी तरीके से आप सब्जेक्ट स्पेसिफिक सिलेबस को भी देख सकते हो। ओके, तो जैसे कि आप सबका एग्जाम होने वाला है अगस्त 27 को, तो अभी से आप प्रिपेयर कर सकते हो। और ये सारे के सारे यूनिट आपके Paper 1 के यूनिट है और ये आ, हमारे यूट्यूब सेशंस ऑलरेडी रनिंग में है, चल रहे हैं, बैच लाइफ भी स्टार्ट हो चुके हैं। तो अगर आपके पास बहुत ही अच्छा टाइम बचा है, अगर आप MP SET को टारगेट कर रहे हो या फिर कोई भी सेट एग्जाम को टारगेट कर रहे हो, तो बहुत ही बढ़िया अपॉर्चुनिटी है अभी से प्रिपरेशंस करने के लिए। अभी से प्रिपेयर कीजिए।
ज़्यादा से ज़्यादा प्रिपेयर कीजिए एंड डेफिनेटली आप सबका एग्जाम बहुत ही अच्छे नंबर से क्लियर होगा। ओके, तो आज के लिए इतना ही है। आज के लिए मैं आपके साथ जुड़ा था Paper 1 के सिलेबस बताने के लिए। मेरे यूट्यूब सेशंस ऑलरेडी रनिंग में है, तो आप मेरे साथ ज्वाइन कर सकते हो। कहाँ पे ज्वाइन कर सकते हो? NTA, UGC NET, IFS के यूट्यूब के प्लेटफॉर्म से मेरे साथ ज्वाइन कर सकते हो for your SET preparation. Okay, इसी के साथ मैं आप सबसे विदाई लेता हूं। Thank you very much everyone. इसी तरह पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए, मोटिवेटेड रहिए, फोकस रहिए एंड डेफिनेटली जो भी एग्जाम के लिए आप प्रिपेयर कर रहे हो, आइदर वो नेट एग्जाम हो या फिर कोई भी सेट एग्जाम के लिए टारगेट कर रहे हो, डेफिनेटली क्लियर होगा। Okay, with that note, thank you very much, happy learning and जय हिंद टू ऑल ऑफ you.